हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है आधुनिक भारत घटना चक्र पूर्वावलोकन की सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। ये दसवां पार्ट है, दसवां वीडियो है, ये टॉपिक वाइज सीरीज है आधुनिक भारत GHATANA CHAKRA पूर्वावलोकन सीरीज की। ये दसवां वीडियो आइए देखते हैं। कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएं कौन-कौन सी थी, उसके संस्थापक कौन थे, किसी वर्ष जो है संस्थापित की गई थी। आइए वन बाई वन देखते हैं। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं होगा, ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होगा। आइए देखते हैं। उस राजनीतिक संगठन का क्या नाम है जिसकी स्थापना 1838 में की गई थी? तो ये थी जमींदारी एसोसिएशन। ये बहुत बार पूछा गया है कि 1838 में किस राजनीतिक संगठन की स्थापना की गई है, तो चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें थी जमींदारी एसोसिएशन। आइए अगला देखते हैं। इसमें देखिए चार सभाएं, चार एसोसिएशन ये सब दिया गया है। इसमें पूछा गया है कि 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में किसने याचिका दायर करके एक मांग किया था कि मांग की गई थी उसके द्वारा कि ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की गई थी। तो देखते हैं चारों ऑप्शन में किसने मांग किया था। 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका दायर करके ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग किसने किया था। देखते हैं द दक्कन एसोसिएशन ने, द इंडियन एसोसिएशन ने, द मद्रास महाजन सभा ने, या द पूना सार्वजनिक या दी पूर्व पूना सार्वजनिक सभा। इनमें बताना है किसने 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका दायर करके ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी। तो इसमें थी द पूना सार्वजनिक सभा। पूना सार्वजनिक सभा ने 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका दायर करके ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी। आइए अगला देखते हैं। इंडियन एसोसिएशन, इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। आइए अगला देखते हैं। राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था कौन सी थी? ये थी इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था कौन सी थी? Indian association of Calcutta. अब आइए अगला देखते हैं। इन चारों में से चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कौन है जिनको जो है ब्रिटिशर्स द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त कर दिया गया था। देखते हैं, देखिए पहले हैं सत्येंद्र नाथ टैगोर, दूसरे हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी, तीसरे हैं आर सी दत्त, चौथे हैं सुभाष चंद्र बोस। तो इसमें सुरेंद्र नाथ बनर्जी को ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त कर दिया गया था। और इंडियन सिविल सर्विसेज में पहले सिलेक्ट होने वाले कौन थे, सबसे सेलेक्ट होने? तो ये सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये दोनों याद रखिए। आइए अगला देखते हैं। सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का क्या नाम है जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया था? तो उस संस्था का क्या नाम है? उसका है Indian National Conference.
इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का गठन किसने किया था? सुरेंद्र नाथ बनर्जी, लेकिन अठारह सौ छियासी में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस में इसका विलय हुआ था। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में। इसमें कितने सदस्य थे? बहत्तर सदस्य थे। बहुत बार पूछा जा चुका है, बहत्तर सदस्य थे। जो पहले इसके अध्यक्ष थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम, वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। व्योमेश चंद्र बनर्जी, याद रखिएगा। आइए अगला देखते हैं। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ये थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। बहुत इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। आइए अगला देखते हैं। इसमें बताना है क्रम इनका, किसका गठन कब हुआ, इसके बाद किसका हुआ, इसके बाद किसका हुआ। आइए देखते हैं वन बाय वन। देखिए, पहला है बॉम्बे एसोसिएशन। इसका गठन कब हुआ था? अट्ठारह सौ बावन में। इसका गठन अट्ठारह सौ बावन में। इसका, इसका गठन किसने किया था? दादा भाई नेहरू जी ने किया था। दूसरा है इंडियन लीग। इंडियन लीग का गठन कब हुआ था? इंडियन लीग का गठन हुआ था 1875 में। इसका गठन किया कब हुआ था? 1875 में। इसका शिशिर कुमार घोष, इसकी स्थापना शिशिर कुमार। और तीसरा है इंडियन एसोसिएशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1876 में। इसकी स्थापना किसने किए थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। सुरेंद्र नाथ। इसकी बात है मद्रास महाजन सभा, इसकी स्थापना अट्ठारह सौ चौरासी में हुई थी। इसकी स्थापना किसने किया था? इसकी स्थापना यस रामास्वामी मुदलियार, यस रामास्वामी मुदलियार। आइए फिर से देखते हैं एक बार। बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना डॉक्टर नरो, दा, दा, दादा भाई नेहरू जी ने किया था अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ बावन में। कब किए थे? अट्ठारह सौ बावन में। इसकी अट्ठारह सौ बावन में। इंडियन लीग की स्थापना जो है शिशिर कुमार घोष ने 1875 में किया था। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने 1876 में किया था। मद्रिया, मद्रास महाजन सभा की स्थापना यस रामास्वामी मुदलियार ने जो है अट्ठारह सौ चौरासी में किया था। ये ईयर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ईयर कई बार पूछा जा चुका है। आइए अगला देखते हैं। मद्रास महाजन सभा की स्थापना किसने की थी? यस रामास्वामी मुदलियार ने अट्ठारह सौ चौरासी में। आइए अगला देखते हैं। अट्ठारह सौ पचासी में स्थापित बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक कौन थे? चार ऑप्शन दिए गए थे, तो उसमें से एक फिरोज शाह मेहता थे। अट्ठारह सौ पचासी में स्थापित, पहले बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन कब स्थापित की गई थी? अट्ठारह सौ पचासी में। उनके संस्थापकों में से एक कौन से? फिरोज शाह, फिरोज शाह मेहता। आइए देखते हैं, इसमें संस्थाएं दी गई, इन, इनका कहाँ पे किस स्थान पर इनका संगठन, इनका स्थापना होती, संगठन की स्थापना होती है। आइए देखते हैं। ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी की स्थापना लंदन में हुई थी। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना लंदन में हुई थी। नेशनल इंडियन एसोसिएशन की स्थापना लंदन में हुई थी। प्रथम तीन British India Association, East India Association, National India Association का स्थापना लंदन में हुई थी।
और इसमें देखिए इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। आइए अगला देखते हैं। देखिए बंग प्रशास प्रकाशिका सभा की स्थापना, बंग प्रकाशिका सभा की स्थापना कब हुई थी? 1836 में हुई थी। बंग प्रकाशिका सभा की अठारह सौ छत्तीस, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना 1838 में कहाँ हुई थी? 1838 में। बंगाल ब्रिटिश सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। अठारह में। इंडियन लीग की स्थापना कब हुई थी? 1875 में। कहाँ? एक बार फिर से देखते हैं। देखिए बंग प्रकाशिका सभा की स्थापना कहाँ कब हुई थी? अठारह में। ल नहीं नहीं, देखिए बंग प्रकाशिका सभा की स्थापना कब हुई थी? 1836 में। देखिए ये, ये 1836 में है, 1838 में है land holders society. Land holder society के 1838 में, 1836 में बंग प्रकाशिका सभा। और बंगाल ब्रिटिश सोसाइटी की स्थापना जो हुई थी अठारह में। इंडियन लीग की स्थापना हुई थी 1875 में। अब आइए अगला देखते हैं, इसके संस्थापक कौन कौन है। देखिए लैंड होल्डर सोसाइटी की लैंड होल्डर सोसाइटी की संस्थापक कौन है? Dwarkanath Tagore. British India society की स्थापना किसने किया था? William Adams. Indian society की स्थापना आनंद मोहन बोस ने। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। फिर से देखते हैं, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना द्वार द्वारकानाथ टैगोर ने। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना विलियम एडम्स ने। इंडियन सोसाइटी की स्थापना आनंद मोहन बोस ने। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। आइए अगला देखते हैं, इंडियन लीग की स्थापना किसने की? सुशील कुमार घोष ने। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना आनंद मोहन बोस ने। भारतीय राष्ट्रीय उदार संघ की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। यूनाइटेड इंडिया पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना सैयद अहमद खान ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए, एक दो बार वीडियो देखेंगे और इसको लिखेंगे कॉपी पे याद हो जाएगा। इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना आनंद मोहन बोस, रा, भारतीय राष्ट्रीय उदार संघ की स्थापना Surendra Nath Banerjee, United India Patriotic Association की स्थापना सैयद अहमद खान। अब आइए देखते हैं किसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे की स्थापना 1804 में, Royal Asiatic Society of Greater Great Britain की स्थापना 1823 में, Land Holder Society of Bengal की स्थापना 1838 में। याद रखिएगा ये सब ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर से देखते हैं, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे 1804 में, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ चौरासी, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे की स्थापना 1804 में, Royal Asiatic Society of Great Britain 1823 में, लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना 1838 में। अब आइए देखते हैं कौन इसके संस्थापक हैं। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना Radhakant Dev, British Indian association की स्थापना राधाकांत देव, बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना K T Telang, Central Mohammedan National Association की स्थापना Syed Amir Ali, Servant of India Society की संस्थापक कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के राजनीतिक गुरु भी थे, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है। आइए फिर देखते हैं। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना राधाकांत देव, बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना के टी तैलंग ने, सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना Syed Amir Ali, Servant of Indian Society की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले। ये आइए देखिए कुछ जो है जो नवा वीडियो अपलोड किए थे उसका कुछ रिमेनिंग पार्ट है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा था इसलिए इसमें दो पेज उसकी अटैच कर दिए हैं। आइए देख लेते हैं। समाज सुधारक जो संस्कृत भाषा की प्रवीणता के लिए जाने जाते थे, तो ये कौन से समाज सुधारक थे जो संस्कृत भाषा की प्रवीणता के लिए जाने जाते थे? तो दयानंद सरस्वती, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय, ये समाज सुधारक थे जो संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाने जाते थे। दयानंद सरस्वती, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय। आइए अगला देखते हैं। इसमें देखिए चार कथन दिए गए थे, लेकिन जो सही है वही आपके सामने है। देखिए ब्रह्म समाज, पहले बात एक क्वेश्चन इसमें और पूछता है, ब्रह्म समाज किसका समर्थन करता था? तो एकेश्वरवाद का, याद रखिएगा ब्रह्म समाज जो है एकेश्वरवाद का समर्थन करता था। आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया था, आर्य समाज ने जो है शिक्षा के विकास में योगदान दिया था, हाँ ये सही है। और रामकृष्ण मिशन भी, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। स्वामी विवेकानंद, आइए एक बार फिर से देख लेते हैं। ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता था, आर्य समाज शिक्षा के विकास में योगदान दिया, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने किया। आइए अगला देखते हैं। भारत में नारी आंदोलन की प्रेरणा किसने प्रदान की? तो ज्योतिबा फुले ने। भारत में नारी आंदोलन प्रारंभ हुआ था जो ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से, ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से जो है भारत में नारी आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। आइए अगला देखते हैं। अब इसमें बताना है कि इन तीनों में क्या एक समानता थी, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज में। ये तीनों जो है राजनैतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बनी थी। ये तीनों ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज, ये तीनों जो है राजनैतिक उद्देश्य के लिए नहीं बनी थी, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता की। ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज, तीनों ने देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता की। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए, थियो, डॉक्टर एनी बेसेंट क्या थी? थियोसोफिस्ट थी। डॉक्टर एनी बेसेंट क्या थी? थियोसोफिस्ट थी। इन्होंने थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी। तो थियोसॉफिकल सोसाइटी के अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ है? मद्रास में। थियोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ पे है? मद्रास में। आर्य समाज के संस्थापक कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती जो है, स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के संस्थापक हैं। अगला देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। दार उल उलूम की स्थापना किसने की थी? मौलाना हुसैन अहमद ने। दार उल उलूम की स्थापना किसने की थी? मौलाना हुसैन अहमद ने। आइए अगला देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी यूपी पीसीएस या यूपी में जो भी एग्जाम होते हैं उन लोग एग्जाम उन एग्जाम्स के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देवबंद आंदोलन यूपी में संयुक्त प्रांत में कब प्रारंभ हुआ? अठारह में। देवबंद आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? अठारह में। ईयर याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए अगला देखते हैं। 1924 का बंगाल तारकेश्वर आंदोलन किसके विरुद्ध था? मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध था। 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन किसके विरुद्ध था? मंदिरों में भ्रष्टाचार का। तारकेश्वर आंदोलन कब हुआ था? 1924 में। ये भी नहीं भूलना है, इसको भी याद रखना है। आइए अगला देखते हैं। हाला पद्धति किससे संबंधित थी? हाला पद्धति किससे संबंधित थी? ये थी बंधुआ मजदूरों से संबंधित। हाला पद्धति किससे संबंधित थी? बंधुआ मजदूरों से संबंधित थी हाला पद्धति। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग इसको लाइक कर सकते हैं, नहीं पसंद आ रहा है डिसलाइक करके कमेंट में लिख सकते हैं क्या कमी है, क्या दिक्कत, कहीं बोलने में दिक्कत हो रही है या वीडियो में क्लियरिटी नहीं है, जो भी दिक्कत है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।